नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं MHT CET के एडमिट कार्ड के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपको MHT CET PCB group का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको MHT CET PCB group का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो आपको बता दें, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में ये सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो देख पाएंगे MHT CET Admit Card 2023। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे MHT CET Admit Card 2023 direct link. इधर पीसीएम ग्रुप और PCB group लिख दिया गया है और उसी के सामने डायरेक्ट लिंक दे दिया गया है। तो आपको क्या करना है, आपको PCB group के सामने लिखे हुए क्लिक here पर क्लिक कर देना है। क्लिक here पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन नंबर फिल करने हैं, उसके बाद यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देना है। जो भी दोस्तों आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर आप फिल करेंगे। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद नीचे आएंगे और ये captcha code as it is इस बॉक्स में फिल कर देंगे और डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। डाउनलोड पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको जो डाउनलोड का एक बटन देखने को मिल रहा है, इस डाउनलोड के बटन पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगा, जिसका आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। ये थी पूरी जानकारी MHT CET के एडमिट कार्ड को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करेगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।